लेटेस्ट अपडेट्स के लिए अल्टरा चनल्स को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें लेटेस्ट अल्टरा चनल्स कि लेटेस्ट अल्स करें। लेटेस्ट अल्स करेंगं बाइब अल्स पर बेल हैं ख़ुआ को अरुकर टार आपोर सोफिया सपीज़ करहार देफाดयों कर दो… लगाइब दिशन दूरे, और कुछिते हैं, और कंशने लेकाफ। क्यों जौट्सेट, इंडिबेंदेर्धेस ने चुट्डे में अजशे दिज्टी है? झाली आज चुट्टी है, प्रेम को आज रूपर सोगाई प्रेकर दिज्विट से करों जंडा लेलो भाईया दस रूपे का लेलो ना दिलका जंडा लेलो भाईया दस रूपे का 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 लेलो भाईया लेलो भाईया लेलो भाईया लेलो भाईया लेलो भाईया लेलो भाईया लेलो अच्छ प्रिंगे तस रुपे देकर एक जंगा भी नहीं खरीच सकते हैं यह आजारी पेकार में देलाई छे हैपी इंडीबनेस डे सेम तो यू बार बाइ और जुछ कुछ का भी घज। प्युछ झाल तुछ क्याहि झाल का भुछ क्याहि करता फिर सर चाय सर मेडम चाय सर चाय सर येली जी आपकी चाय कम शुगर वाली थैंक्स एपी इंडिपेंडनेस दे सर एपी इंडिपेंडनेस दे थैंक्यू सर ये ले रख ले थैंक्यू सर सर पैसे देकर पुलीस वालों का मजाग क्यू उडा रहे हो सर मैं पचास साल का हो गया हूँ, मुझे शुगर है घर वाली को भी याद नहीं है, लेकिन ये लड़का कभी नहीं भूलता है, इसलिए सर आप चाय पी के जल्दी से एक ब्लास दीजे ना, मुझे जाना भी है तेरा काम तो चाय पिलाना है, और इससे बड़ा क्या काम है नहीं सर, मुझे ये सारे तिरंगे बेचने हैं सर, और शाम से पहले बेचने हैं, नहीं तो चार बजे के बाद कोई नहीं खरीदेगा सर लोगों की नफस तू जानता है, बहुत कमाएगा, जा तैंक्यू सर, ओके सर, चलता हूँ सर येस, पॉलिस कंट्रोल रूम सर सर, मेरे घर में दो नकापोश आए, कहने और पैसे सब लूट के ले गए, तुमारे सर पे पिस्तोल दान के सब ले गए आपको कुछ हुआ तो नहीं मुझे तो कुछ नहीं हुआ, मेरी पेंजिन का सारा का सारा पैसा ले गए, आप जल्दी आईए न अडरस बताईए नबर पंदरा, सेकेंड स्रीट, गांधी नगर, अडियार आप घबराएए नहीं, पांच मिनिट में पोलीस पहुच जाएगी अलो, पोलीस कंट्रोल रूम, हाँ बोलो सर, अचानक हमारे घर में दो नकाफ बोश खुशा है सर, सेवर और पैसा सब लूट कर ले गए सर, आप जल्दी आईए सर अभी अभी तो बताया, पोलीस पहुचने ही वाली है नहीं सर, मैं तो अभी अभी फोन कर रहा हूँ गांधी नगर, नमबर 15, 2nd स्ट्रीट, अडियारी है ना नहीं सर, मैं इंद्रानगर से बोल रहा हूँ इंद्रानगर से पोलीस पहुचने वाली है घबराई ही नहीं सर अगस 15, आज हमारा गरतंत्र दिवस है और इस दिन को धूम धाम से मनाने वाले मेरे चात्र चात्राओं सर, स्वतंत्रता दिवस के बदले गरतंत्र दिवस बोल रहा है यह तो कुछ भी नहीं, पिछली बार के समारों में तुल्ची दास के बदले कभीर दास बोल रहा था, उसके लिए क्या बोलोगी यह भी न, हाँ बोलो यो जी मैंने मचली लाने के लिए काथान क्या हुआ देखो, अभी अभी तो इसने भाशन देना शुरू किया है, जंडा फेहरा लेने दो, फिर तुमारे लिए सुर्माई मचली लेक आऊंगा, रखता हूँ हाँ बोलो सर, इस वक्त आप कहा है सर, जल्दी से इंद्र नगर और गांदी नगर के लिए निकली है सर सर, जांघ कमातली यहाँ से आप अचो जह आठा है सर, रोबरी हो जहता है रोबरी हो है ना। सर आठ घरों में चोड़ी हो चुके जम हैं क्या कहा? आठ घरों में? क्या सर दूसरे राज्यों से आके घुज गउज गएक क्या? सर आठ नहीं, नाओ गर. यह जल जल्दी जल अन्ना सब आधी रेलवे स्टेशन सेक्रेटेरियन वहां की सारी पुलिस को तुरंद स्पॉट पे आने के लिए बोलो एक यह है जो मचली मचली बोल कि मेरी जान खाय जानी इस वक्त आप काहा हैं? सेक्रेटेरियर्ट में सियम के जंडा फ्याराने के बाद वापस थानी जा रहा सर आपके सर्किल में अगस्टन स्ट्रीट और अच्छनगर स्ट्रीट में करीब साथ गरों में गन पॉइंट पे चोरी हुए सर गन पॉइंट पे चोरी? अभी तक अड़ेयार और बसंद नगर के अठारा गुरों में जोरी हुए है सर्ड येर फोर्ट पे सर्विलेंस पे जितना है तब को बुलालो ए इंद्रा नगर ये मैजिस्टिक रोड जाना है आखिर जाना का यह बोदा इंद्रा नगर के चार घरों में चोरी हुए है सर्ड और मेजिस्टिक रोड में छे घरों में बड़ा पाउचार समोसा छे तू फोटल ने बैटके आटर से रह गया अखिर चोर है कौण अब फॉरण महाँ से निकलिए सर्ड अभी तो जंडा फराना शुरू किया चॉकलेट भी नहीं मिलिये सर्ड आपके सरकें में महालक्षमी गली में नव घरों में चोडिया हो चुकी है सर नव घरों में? शास्ता कॉलोनी में तीन घरों में, वहां फारॉन जाईे सर ए, शास्ता कॉलोनी मेरे अडिया में नहीं आता है ना सर, आड्यार और वसंद नगर में, अभी तक 16 घरों से भी साधा लगातार एक के बाद एक शुटिया हो री जिखता खिंद्रा नगर फास्ट्रीट शास्त्री नगर फिप्टीन स्ट्रीट कांधी नगर फिप्टी स्ट्रीट बोल भाई अंडाली स्ट्रीट यह क्रिष्णा स्वामी स्ट्रीट दोनों के बीच में खड़ाओं किदर जाना है आडियान तिर्वान मयूर बसंद नगर सी आइटी कोलोनी कुल मिला कि फोट्टी नाइन घरों में चोरिया हुई है सर् यह भी घड़ी घड़ी परेशान किया जारी है हां बोलो अरे तुम मचली लाने वाले हो के नहीं आस मैं वेजिटेरियन हो गया हूँ अब फोन आगा और मत जहां जहां चोरिया हुई है वहां के सभी इंस्पेक्टर्स को पोलिस हेड़कर में आसंबल होना है क्विक इट् आप देना भारी पर रहा है उसी बारे में मीटिंग चल रही है सर जैसे एक हाथ मोगे मैं खुद फोन करूंगा यह भी एक जब देखो तब का है वह जेटू इंस्पेक्टर सुरेश दिखाई नहीं दे रहा है सर तेरे एरिये में ही ज्यादा रॉबरीज हुई कहां गया था तू सर ओम मिनिस्टर के साथ स्कूल पे गया था सर ओहो तुझे अपने साथ में रखकर वो मुझे यहां फोन कर रहा है नॉंसेंस पोलिस के हिस्टरी में पहली बार आगस्ट 15 इंडिपेंडेंस डे के दिन कितनी बड़ी रॉबरीज हुई हैं और 49 घरों में टकैती बढ़ने तक तुम सारे के सारे कर क्या रहे थे हैं सर यहां चिन्नई शहर में 100 नंबर पे कोई डायल करता है तो हमारा रिस्पॉंस टाइम मैक्सिमम साथ मिनट का होता है सर ज्यादा से ज्यादा पान से साथ मिनट में हम पहुंच जाते हैं सर लेकिन आज हमारी फोर्स पूरे शहर में बिखरी हुई थी इसलिए 15 मिनट लग किये सर पहले सी जहां चोरी करनी थी प्लान किया हुआ था इसमें देखने वाली बात यह है कि वो लोग हरे घर का ब्लूप्रिंट अच्छी तरह से जानते हैं सर जिन घरों में चोरी हुई वहां पर जाकर हमने जब पूश्टाच की तो जेवर पैसा कहां कहां रखा है वो पूश्टाच करने के बाद सबका एक ही जवाब ब्लैक ड्रेस बहने हुए फेस मास्ट में दो लोग एक गन पॉइंट पे खड़ा रखता था और दूसरा लूटता था सर 49 घर पूरो शहर दहल गिया है CCTV फूटेज में भी कोई क्लू नहीं मिला सर उनचास घरों में से 32 घरों में CCTV कावरा है लेकिन 12 घरों में काम नहीं कर रहा है बाकी के 20 घरों में सर चोरी होने वाले कुछ घरों के अंदर फूटेज क्रेश हो गया है नो फूटेज सर एक दिन का देड़ जीबी डेटा फ्री देंगे, तो ऐसा ही होगा, ऐसा ही. डिजिटल इंडिया, गायत्र को बुलाओ. खोल, खोल, अरे खोल, अरे खोल, अरे मैं घर की सफाई करने आयों. एक औरत से इतना घबराना पड़ रहा है. ए, घबराएं नहीं, मैं कांप किया था, भड़ गई थी, अपने सारे लोटने रात को ही भार निकल जाएंगे, हमें भी यहां से निकलना है, बाकिया भाईया समाल लेंगे, तो डर मत. ए, दर्वाजा खोली चट्टी, आज मैं बहुत बूट में हूँ, अरे रे, उन्हें कुछ मत करेगा, हो मेरे पती है, हो दर्वाजा, आज मैं तुझे, ए, ए, एक या बैंक के ऑफिसर साहे में है, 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 कोरोना वाइरस का थोबडा, मैं दो दिन से दर्वाजा खटटा तुने, दर्वाजा क्यों नहीं खोला, सुना नहीं, सुना नहीं, इसलिए खोला नहीं, तुक बंदी कर रही है, ज्यादा बोलेगी तो कुछ नकर बोल दूँगा, क्यो रहे, रात को घर नहीं आई, कहा गूम रही थी, शराब पिकरा कर तो मुझे ताने मारा है, है, मैं यौ, एसे ही पिऊंगा, जवाब दे रहे है, हुआजना कींच के, अच्छा, तूने इन दोनों को kidnap किया और इन दोनों ने तुझे kidnap किया, कही है, उष, यह राक गुंडों से धनकी दिलवारहा हूदा रही है, पति है इसलिए आराम से बात कर रहे हूद, जANGली बरा कही तो किसे जैंगली बोल रही है, हा मैं जैंगली हूँ, एक नंबर का जैंगली, आपिसर्णी ए, कौन है यह और यह यहाँ पर क्या कर रहा है? यह यह तो तीन-तीन लोग है, तेरा दिमाग खराब हो गया ए, तू कौन है, है? क्यूरे काशी, क्या चल रहा है? क्योरे? शायद जिन्दगी में पहली बार डर रहा है जब मेरे लड़के थे तब तो तु आई नहीं अब यहाँ के रॉप ज़ाड रही है तेरे भाई लोग गाउं चले गए हैं ऐसा सोच रहा है यहाँ से दो किलोमेटर दूर एक गवर्मेंट हॉस्पिटल है वहाँ मौर्चरी नाम का एक एसी रूम है वहाँ पर वो सो रहे हैं वो भी बड़े ही आराम से तेरे जुर्म के लिए तुझ पर केस फाइल करेंगे तो तू क्या पुलिस वालों के परिवार को ही जला देगा इसका अंजाम क्या होता है ये तुझे भी तो पता चले तुझे अगर जेल में डालेंगे तो तू बेल करा लेगा इसलिए क्यों कोट, केस, जेल वगेरा गवर्मेंट का पेकार में खर्चा कुमार, राइपुरम गैंग वार में काशी को तपका दिया बोलकर बॉडी को मौचरी में भिजवा दो हलो मैडम, जल्दी से कमिशनर आफिस आइए, सिटी में फॉर्टीन घरों में रॉबरी हुई है वाट? दो ही लोग, पुरे शहर में फॉर्टीन आइन घर, जिन घरों में बुज़ुर्ग रहते हैं वो देखकर पक्का प्लान करके चोरी किये चुराए गए गहने और पैसों की कुल कीमत साथ करोड रुपए एक क्लू भी नहीं मिला, और देखने वाली बात ये है जिन घरों में चोरिया हुई हैं उनमें से ज्यादा तर घरों के बच्चे अमेरिका, लंडन, सिंगापो, कैनेडा ऐसे विदेशों में रहते हैं सर, ये सिर्फ एक राबरी है या बड़ी चालाकी से ये काम किया गया, किसी पर कोई अटैक नहीं हुआ सब को गन पॉइंट पे रखकर, धमकी देकर, उन्होंने गहने और सिर्फ पैसे चुराये हैं वो भी इंडिपेंडनेस डे के दिन, मीडिया वालों ने तो हमारी बजा के रख दी गायतरी, सर, जितनी जल्दी हो सके ये केस क्लोस करो जिन घरों में बुजुर्ग रहते हैं, वो देखकर, पक्त का प्लान करके चुरी किये दो ही लोग, पुरे शहर में 49 घर जिन घरों में चुरिया हुई हैं, उनमें से ज्यादा तर घरों के बच्चे अमेरिका, लंडन, सिंगापो, कैनेडा ऐसे मिदेशों में रहते हैं मेडम आपका शक्त बिलकुल सही है, सेम गैंग, सेम रॉबरी, मेडम रॉबरी सिर्फ उन्चास घरों में नहीं हुई है, दादी का घर मिलाकर कुल पच्चास घर, वो घायल होगे थी, इसलिए कंप्लेंड नहीं कर पाई ओ, डॉक्टर, सब ठीक तो है न, एक छोटी माइनर हेड इंजिरी है, खुन बहुत बैग या है, इसलिए अनकॉंसेस है, उन्हें कब होश आएगा यह भी बताना मुश्किल है, अधर्वाइस नथिंग टोवरी, ओके, थैंक यू, दॉक्टर, थैंक यू, थैंक यू, is yes, hello, I'm calling from Chennai, I'd like to speak to Major Chandru, please, it's an emergency, he already left for Chennai, it's been seven hours, we're gonna fly there till the night of the morning, okay, क्या हुआ मेडम चंद्रू अलड़ी निकल चुका है यह आप क्या कह रही है हमें खुद अभी अभी पता चला तू उन्हें कैसे तुम चंद्रू को नहीं जानते क्या तुम्हें याद है गुंडे काशी का छोटा भाई गुना काशी का है कहां है तेरा भाई काशी मेरे भाई को बगट निकले कितने जाल बिछाये होंगे और तुमेरे पहले ही बिछाये जाल में फच गई न यही है गुना मज़े से मौल में शॉपिंग करने आई थी तुझे कोई टाइवर्ट कर रहा है ये बात सोचे बिना ही पंदुक उठा के चली आई हां कुस्से में इंसान की खोपड़ी खुम जाती है ये क्या घया थी बिना बता है शॉपिंग आधी छोड़ कर चली है चलो चलते है ये ब्रो आज ये ओफ ड्यूटी है कल ड्यूटी पे होगी तब ही पंचायत रखना हमें कभी कभार ही मिलने का मौका मिलता है अजिए गजए थिरी थाब थाब अजिए अजिए वो तो सिर्फ पुलीस है मैं मिल्ट्री वाला हूं दोबारा कभी गायत्री के साथ लफडा किया ना तुम मारूंगा नहीं याद रखना ठोग डालूंगा यह लो चले पड़िया धुलाई करते हो तो क्या तुम पे कोई हाथ उठाएगा और मैं देखता रहूंगा जान से मार दूंगा चलो मैं थोड़ा संका हुआ इंसान हूँ हर चीज के बारे में सवाल जवाब करता रहता हूँ कुरेद कुरेद के पूछता हूँ यही है मेरा करेक्टर गाहितरी ने बताया था कि वो चाचा ही सब कुछ है वो हाँ कहेंगे तो शादी होगे लागली है न इसने जब तुम से शादी करने की बाद छेड़ी तो मैं बिना कोई फामिलिटी के खुद तुम्हारे घर पर चला आया आप और आपकी बेटी हमें बहुत पसंद आए पर मुझे पसंद आएगा तभी यह शादी होगी ना अब मैं ऐसे सवाल कर रहा हूँ इस बात का बुरा ना मानना दरसल मेरे बड़े भाई यानि इसके पिता जी पुलिस वाले थे जो बहुत ही इमानदार थे लेकिन फायदा क्या पूरी जिंदगी एक घर भी नहीं खरीद पाए अब शादी के बाद इसे तकलीफ ना उठाना पड़े इसी लिए मुझे इसे सवाल करने पड़ रहे तुम्हारे देटे के गुण बगेरा तो अच्छे हैं लेकिन ये रोकड़ा वोकड़ा भी जमा किया है क्या किसी के आगे हाथ ना पहलाने पड़े इतने पैसे हैं सर हम इज़ददार लोग है मैं गायतरी को बहुत खुश रखूँगा इज़ददार लोग यानि तीन पीडियों से इस देश के लिए प्राण त्यागने वाला परिवार है इस देश के लिए हमने कितना खून बहा है ये शोकेस में देख लीजिए उसमें रखे मेडल बताएंगे हमारे परिवार की कहानी अशोक चक्र मेरे पिता को मिला कौरफ करोड़ों उपए देने पर भी ये नहीं मिलता है सर सब बोल दिया मेडल को रखकर भला ये क्या करेगी उसे सिर्फ चाटा जा सकता है अचार भी नहीं डाला जा सकता चंदुरू ये सब क्या है उम्र का लिहाज किये बिना चाचा पर हाथ उठाया तुमने कौन ये उम्र में बड़े है सोचा था सिर्फ बाल ही पके इनका दिमाग भी पक गया है तुम्हारी खातिरेने जिन्दा छोड़ रहा हूँ ले जाव इने अच्छा है खोन नहीं किया मैं जब भी उस मेडल को देखता हूँ तो लगता है मेरे पिता जी मेरे साथ है और उनके बारे में इन्होंने ऐसा का ठीक है मैं मानती हूँ गलत बोला लेकिन जब तक तुम माफी नहीं मांगोगे ना मैं तुम्हारा चेहरा देखूंगे और ना ही इस घर में आऊँगी चलिए चाजाजी गायतरी जब तक इन्होंने जो कहा है उसके लिए माफी नहीं मांगते मैं भी तुम से शादी नहीं करूँगा एई तू उस लड़की को चाहता है कोई बात नहीं था दे जाने था मेरे लिए पिता जी का सम्मान जरूरी है मुझे 我 कर सम्मान जरूरी है गुद मानी मैडम चंदरो मैंने तुम्हें कॉल किया था पर पता चला तुम निकल चुके हो दादी को कुछ नहीं हुआ छोटी सी हेड इंजरी है नथिंग सीरियस वो हॉस्पिटल में है शील बी फाइन दादी के होश में आने पर ही पता चलेगा कि exactly कितना पैसा और दिवर गए है मुझे उसकी फिक्र नहीं पिताची का मेडल चोरी हो गया किसने चुरा है कौन है वो नहीं जानते शहर के पचास घर सब में प्लान करके चोरी कि दादी कौन से होस्पिटल में है इस बार आपको अकेला छोड़कर जाने में पता नहीं क्यों अजीब सा लग रहा है दादी ए मेरे बेटी का कितना बड़ा सपना था ये पता है तुझे इस वर्दी में देखना चाहता था वो तुझे इस वर्दी में देखते न तो उनका मन भराता समझ नहीं आता तेरे दादा को और पिता को ये सौभाग या नहीं मिला मेरा पोता अपने पिता को ये तौफ़ा नहीं दे पाया लेकिन मैं भाग ये शाली हूँ तेरे दादा को देखा अपने बेटे को देखा और अपने पोते को भी देख लिया चलता हूं पाद कैसे चंद्रो मेरे फोन करने से पहले ही इंडिपेंडेंडेंस डे के दिन मेरा फोन तादी ही उठा दी थी लेकिन उस दिन जब उन्होंने फोन नहीं उठाया तो मुझे शक होगे और मैं फॉरण चला है इस सेंसेटिव केस को मैं ही इन्वेस्टिगेट कर रही हूं चंद्रो बहुत जल्द उस कमीने को पकड़ लूँगी मैं पकड़ेंगे जिन जिन घरों में चोड़ी हुई वहां दूट डालने वाले पेपर डालने वाले गैस वाले पानी वाले किराने वाले अर एक को पकड़ के लिए आओ सब्सक्राइब जल्द कले सब्सक्राइब अधिल्न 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 अधिल्स अधिल्स रहे चाल्ट मेंगा और ओए हुआँ… आरे चाल्ट मेंगा आप चाल्ट में थीट। मैं रहे क्या सर्ड्या एए कि आप आप जोड़ा हुआ ले विदा की जारा दफे ना अर जोड़ा आप चाल्ट मेंगा यह तो पहत चुर्ट चंदरू, इस तरह हो रहा है चल बैट मैडम, पचास घरों की चोरी होने वालों में डेली सुबे दूड डालने वालों से लेकर शाम कुछ उसकी बेचने वाले सब को उठा लाया है उस्ता चल रही है मैडम ये सब को होने ये लोग छोटी-मोटी चोरी करने वाले चोर उचक्के हैं लेकिन इन में से दो लोग हाथ नहीं लगे हैं कौन दो एक्स-फिनांस मिनिस्टर राजये माल सॉरी मैड़ चंदरू पहले ही पंद्रा अगस के तिरे सेटियो में चोरी हुई है उन्हें जब रोख राजा तो उन्हें बहुत भारा भीया इसलिए क्या चंदरू कैसा भी क्राइम क्यों ना हो इंवेस्टिगेशन हमेशा बॉटम में रहने वाले क्रिमिनल से ही शुरू की जाती है अब ही कोई क्लू मिलता है और तुम हो की मैं जाने से मुझे रोकेगा तू अब तू मैंटे की एक बार ओठा वुपर लिखी हुई सारी हेडलाइन पढय पाड़ना 15 अगस्त को जो चोरिया हुई उसमें पुलीस को अभी कोई सबूत नहीं मिला है आगे स्वेज बैंक में जो काला धन जमा हुआ है उसे वापस ले आएंगे ऐसा पुधान मंत्री ने कहा है क्या वो हो गया? नहीं हुआ जर आगे पड़ किसानों का लिया हुआ कर्जा माव नहीं हुआ इस वजह से दो किसानों ने कीट नाशत पी के तड़ा तड़प के अपनी जान दे दी ये हो रहा है न? वो तो यह ही रहा है सर रोट को चोड़ा करने के लिए कई किसानों की जमीनों का अधिकरन कर लिया गया और जिन्होंने नहीं दिया उन्हें मारा पिटा गया अगर तु वाकई मर्द है और तेरे अंदर मर्दानगी है तो अभी इस बूढ़े पर जो दिखाए वही मर्दानगी और गुस्सा इसमें छपी किसी भी खबर पर दिखा सकता है क्या है इतना चोश वे दु मार के पूझ भी मत विरोध करके जोर से यहां घड़ा हर कोई सुन सके ऐसा एक भी सवाल पूच सकता है पूचेगा? नहीं पूचेगा क्योंकि वो उल्टा मारेंगे न हम मर्दानगी कहा दिखाते हैं? चपल सीने वाला पांच दिस रुपया मांगता है तब हम मर्दान की दिखाते हैं कोई गटर साफ करने वाला पचास रुपय ज्यादा मांगता है तो उस पे गुसा आ जाता है, है न? और जहां एक बुज़ूर्ग आदमी 24 घंटे एटियम पर चौकिदारी करता है उसका दुख तो तुम समझ नहीं पाओगे पर कम से कम उस बिचारे को तकलीफ तो मत दो जहां मर्दान की दिखाने की जरूरत नहीं है, वह ही दिखाते हो और जहां दिखानी चाहिए महां से पिटके आते हो एटियम के अंदर हेलमेट वहन कर जाना मना है, यह जानते होएं सर्सार, सॉरी सर, माफी मांगता हूं सर मुझसे मत मांग उनसे माफी मांग चल निकल चाँ, चाँ, माफ कर दिखे सर्सार, सॉरी सर यह सब क्या है चंदरो बूल जाओ से, तुम क्या कह रहे थी? छोटे अपराधियों से पूछेंगे तो लीड मिलेगे? नो, गायतरी एक बात अच्छी तरह जान लो यह किसी पर्टिक्लर एरिया में पर्टिक्लर स्ट्रीट में होने वाली रॉबरी नहीं है अडियार, किरुवन मयूर, बसंद नगर इन जगाओं पर मल्टिपल एरियाज में रॉबरीज हुई है अडियार के किसी चोर को बसंद नगर में रहने वाले बुज़ूर का घर कैसे पता? और बसंद नगर में रहने वाले को तिरुवन मयूर में कहां चोरी करनी है ये कैसे पता मैडम जैसा कि आपको शक था वैसे हमने सारे मोबाइल की कॉल के हिस्ट्री को चेक किया तो रॉबरी के किसी भी टावर की रेंज में सब जगा कनेक्ट होने वाली किसी की भी कॉल हिस्ट्री मैच नहीं हुई मैडम मैंने कहा था न हम सही रास्ते पर ना चलकर अंधेरे में तीर चला रहे हैं अगर चोर को किसी बुज़ुर के घर के बारे में चानना हो तो पहले घर के अंदर जाएगा और घर के अंदर कौन-कौन जाता है पानी सप्लाइ करने वाला, अकबार वाला, दूद वाला, केबल ओपरेटर्स, घर के नौकर, सेल्स रेप्स, मेडिकल रेप्स, कुरियर वाले, वाटर पूरिफाइंग सर्विस, गास सिलिंडर वाले, होम मार्केटिंग वाले, और ये बुढे लोग हैं, तो फैमली को फोन किया, वो आई नहीं रहा है मेडम, आप उसे धंगाएंगी तो अच्छा रहेगा, बात्रूम के नल में पानी नहीं आ रहा मेडम, है, मेरे बात्रूम में भी पानी नहीं आ रहा है, ये भी कोई प्रॉब्लम है, चल जा, सुनो, उसके लिए डाइल फॉर हेल्प ना इलेक्ट्रिशिन, एसी मेकानिक, हम इन्हें कैसे भूल गए, क्या नाम बताया था, डाइल फॉर हेल्प, हाँ चंद्रू, ये एक पाव़फुल डेटा सर्विस है, एसी मेकानिक, प्लमर, एलेक्ट्रिशिन, इन में से जो भी चाहिए, वो उस वरकर का नंबर भीज़ दे और हम उसे फोन करके काम के लिए बुला लेते हैं, और हम उसे फोन करके काम के लिए बुला लेते हैं, डाइल फॉर हेल्प, इनका हेड ऑफिस कहा है, एक्स्क्यूज मे, मैनेजर कहा है, वहाँ उस करफ मैडम, हाई, हाई, आम एसी पी गायतरी, टेक यह सीट, थैंक्यू, Independence Day पर जो मास रॉबरी हुई है उस बारे में आपकी help चाहिए समझी नहीं मैं कैसे यह जो dial for help की service है इसके बारे में हमें डीटेल में समझाएंगे प्लीज इंडिया में जितने भी हैं मशुर लांडमार्ट लाइक कॉफी शॉप, होटेल्स, रेस्टरांस, ड्रेलवे स्टेशन, एरपोर्ट, एक्सेक्टर, एक्सेक्टर, एक्सेक्टर यह सारी डीटेल्स हमारे पास हैं और दिस इस अडेटा सर्वस कंपनी जो रॉबरी हुई उनका हमारी कंपनी से क्या संबंध बताता हूँ, यह जो information मिलती है उसका क्या करते हैं आप लोग अगर मैं आपको ठीक से कहूँ तो कोटम पेटी से चड़कर कोई कोईम बटूर में उतरता है तो उसकी जेब में पैसे तो होंगे लेकिन एक एरिया से दूसरे एरिया की बस में कैसे जाना है किस होटेल में इटली सामर मिलेगा किस होटेल में अच्छी कॉफी मिलेगी वो नहीं जानता है तो डाल फॉर हेल्प में फोन करना ही काफी है उसे जो information चाहिए वो हम उसे देंगे हमारे पास सारी information है सर्फ बाहर के ही लोगों को नहीं शेहर में रहने वाले लोगों को भी हम information देते हैं एक घर के काम के लिए electricians लेकर इसे mechanic तक की service हम provide करते हैं आप पुलीस वाले हैं military लोगों के बारे में इतनी sensitive information एकठा करके रखी है इसका misuse होने का chance नहीं है impossible we are using a strong security protocol अगर मैं एक mobile number दूँ तो उस number से service के लिए phone हुआ है या नहीं या आपके dial for help के database से चेक कर सकी है of course एक बार अगर कोई हमें call करता है किसने कौन सी service मांगी है जिन घरों में चोरी हुई ये उन पचास घरों के सदस्यों के mobile number है इन में से किस-किस ने dial for help को call किया था बता सकती है डबल नाइफ फोर जिरो वान तूफाइब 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 आया है सब तो फिर छुपाया क्यों कब February 2 क्या पूछा है Plumber Service के लिए किसका नंबर दिया मारी मुद्व का अगला नंबर बता 96290 93887 ये भी आया है इसने क्या पूछा Electrician Service number वही नंबर Plumber और एलेक्रिशन को एक ही नंबर कैसे दिया गया Sir, everything is computerized कुछ समझ नहीं आ रहा Kumar Sir इस अड्रेस पर जो मारी मुद्व है, उसे उठाला Yes, sir ये सारे नंबर्स एंटर करो ऑफ финतारो ностे कyou रहन कर दूचस मुद्व है Dong K祖ख़ ये इस से चीधिव से उुड़्रेस क्या कशावस några गंबर्स चीज़ेrek यहां पर मारी मुझ्तु का बकार कहुता है? उपर दोस्के हमाले ले पे. अटो, अटो, सामने साटो. यहां मत्छाओं। अचरों आचिड्रों के जापने रापने रहे हुए। अटो जापने रहे हुए। श्रीक लाए। यह पुली हो आई यहां को यह बारी मुद्धु का घर डा नाय वो सर वो मारी मुद्धु का नंबर पूरे चैनने शहर में किन घरों को सर्विस के लिए दिया गया उसकी लिस्ट चाहिए नंबर टू, तुम्हारे डायल फॉर हेल्प में वोकर्स डेटाबेस मेंटेन करने वाला चीफ मुझे चाहिए नंबर त्री, तुम्हारे डायल फॉर हेल्प में सॉफ्ट्वर डिजाइन करने वाला डेवलपर वो भी मुझे चाहिए नमबर फूर, तुम्हारी कमपनी के सारे बोर्ड अब डिरेक्टर्स से मिलना है, मीटिंग अरेंज करवाओ च्छा एक दो घर की बात नहीं है, पूरे पचास घर, करीब करीब साथ करोड के गहने और पैसो पर हाथ साफ किया है अब तुम बताओगी आप माजी, इस केस का पहला क्लू, आपके पती का मोबाइल नमबर ही है बताइए माजी, आपके पती का नमबर यहां कैसे है मेरे पती को मरे हुए दो साल हो चुके है आप उनके नमबर के बारे में पूझेंगे, तो मैं क्या बता सकती हूँ मरे हुए इंसान के उपर चोरी का इल्जाम लगा के पूछ ताश कर रहे हो ये कहा कन्याए है आपके पती ने पहले कभी प्लंबर का या इलेक्ट्रिशन का किसी कॉर्परेट कंपनी में काम किया नहीं, मेरे पती ने किसी कॉर्परेट कंपनी में काम नहीं किया जरा एक मिन गायतरी इन्हें जाने दो ठीक है आप जाए लंबर और एलेक्टरिशन को एक ही नंबर कैसे दिया गया मेरे पती को मरे हुए दो साल हो चुके हैं मेरे पती ने किसी कॉर्परेट कंपनी में काम नहीं किया कार्परेशन में काम करते थे वो चंदरू, चंदरू, क्या सोच रहे हो डाइल फॉर हेल्प से मिली लिस्ट के हिसाब से करीब डेड़ साल से मारी मुत्तु के नाम से सर्विसेस पाने वाले घरों की गिंती कुछ चार सो तीरा है इन में से बुजर्ग जहां अकेले रहते हैं वो है पचास घर चूज करके ये चोरी की गई है एक बात समझ नहीं आरे चंदरू क्यों एक मामुली इंसान मारी मुत्तु के नाम पर ये पिन किया गया है मुझे लगता है कि इस केस का और मारी मुत्तु के नाम का जरूर कोई स्ट्रॉंग कनेक्शन है और इसमें सबसे जरूरी बात है डायल फोर हेल्प, कॉर्परेट कमपनी इसे यूस किया गया है उसने सोचा नहीं होगा कि हम वहां जाएंगे फिर भी हमारे जाने पर मारी मुत्तु के नाम का डेड़ेंड क्रियेट करके रखा था तो अब नेक्स्ट? आएव अग्वाग फीलिंग दियर सिस्टम इस हैक्ट कॉन्टक डायल फोर हेल्प, उनका सॉफ्टर डिजाइनर और डेटाबीस चीफ, गेड़ें पीटने से पहले उनसे सवाल मत करना गायत रही पहले मारना और फिर पूछना एई, तु सच में टाइप कर रहा है या मैडम की आवाज सुनकर तेरी उंगलिया काप रही है मैडम, यहां देखिए मैडम आपने जो एरिये बताए, उसमें 20 प्रंबस, 30 एलेक्टरिसंस और 40 AC मेकैनिक्स की इंट्री ही नहीं हुई है एई, इधार रहो ना इन सब का नाम वर का डेटाबेस में डालना ही मेरा काम है मैडम अगर ऐसा है तो जिस सेरिया का यह डेटाबेस है उसमें इन सब का नाम आना चाहिए ना सिर्फ मारी मुत्तू का नाम कैसे आया मैडम आप तेयार हो जाई सौफ्विया डिजाइन वो करता है उससे पुछे मैडम वो रहा मैडम ओ जिंगूर चेक कर रहा मैडम आल टेल यू वन मिनिट यहां देखिए मैडम किसीने है किया है मैडम किसने है किया है पता नहीं मैडम सोर्स फाइल आउन हो तभी आई पे अड्रेस का पता चलेगा सच नहीं बताया तो ठोपड़ी उड़ा दूंगी गायत्री इन्हें छोड़ दो इस केस में हमारे लिए मेजर क्लू यहीं लोग है इन्हें छोड़ कर किसे पकड़ेंगे हेलो मिस्टर कमिशनर कौन है रितू अगस्ट 18 मास रोब्रेस फाइनली तुमारे इन्विस्टिगेशन में चन्नी सिटी में तहल का मचा के टाइल फार हल्प तक तुम लोग पहुँच गए कंग्रेट्स मारी मुत्यो के वाइफ और टाइल फार हल्प के सौफट्वेर डिजाइनर को इंट्लोगेट करने से मुझे पकड़ लोगे सुच रहे हो इस नाट इटर्निंग पॉइंट मिस्टर कमिशनर इट्स अ टेग एंट ये क्या बोल रहा है इसके आगे तुम्हारी जाच एक इंच भी नहीं बढ़ेगी अभी तक इस केस में तुम्हें जो कुछ भी मिला वो सिर्फ नंबर्स और डेटा है चाहे जितना कुरे दो सिर्फ यहीं पाऊगे यू काउंट मेक सिंगल अरिस्ट मस्टर कमिशनर क्या हूं मुझे डरा रहा है नो नो इट्स अन ओपन चैलेंज तुम्हारा साइबर से 24 धंटे काम करेगा तो भी मेरे डिरेक्शन का पता नहीं लेगा पाईगा नहीं समझें तुम लोग मेरे लोकेशन नहीं दूप सकते लेकिन मेरी नजब तुम लोगों पर हमेशा रहे होगी विकॉस आम एवरिवेर हवा में सिफ आत्माई ही नहीं रेडियो एक्टिव येल्स भी गुमती है तुम लोग मुझे देख भी नहीं सकते इस आवाज में चार बार मिस्टर कमिशनर इस शब्द का इस्तमाल हुआ है इसलिए उठाने को का इन चारों शब्दों का पेस, वॉल्यूम, पेच और टिंबर इनके लेंग्ध और डेप्ट पॉइंट्स को प्लॉट करो सर, सब एक्वाल है सर? कैसे चंदरू, कोई इनसान चार बार एकी शब्द का लेंध और डेप्ट एक समान रखकर बात कर सकता है करेक्ट, इनसान से नहीं हो सकता, कम्प्यूटर से हो सकता है कुमार, सर, कमिशनर के बारे में तुम क्या सोचते है वो तो चुछुंदर है, उसके बारे में क्या कहूं? अरे, कुछ भी बोलो ना? आप कहोगे, तो मैं उसकी इज़त उतार दूँगा. ऐसे ही बोलते रहो. सर, कमिशनर का थोबडा देखा चमगादर जैसी शेकल है और उपर से चश्मा लगा रखा है. अरे, मेरे हाथ में कोई छड़ी हो, तो उस चुछुंदर का पास्ट, प्रजेंट, फ्यूचर, तीनों का तीनों बिगाड़ दूँ. सर, बोलने दीजिए, फ्लू में निकल रहा है. अब तुम ओवरफ्लो हो रहा है. सर, आपको एक आओडियो क्लिप सुनाता, सुनिया. सर, अगर वो छुचुंदर बुझे कहीं दिखाए देगा, तो उससे वही दभोश लुगा. सर, लेकिन ये क्या? ना ये कंप्यूटर वोइस है, ना ही प्री-रेकॉर्डड़ वोइस है. सर, वोइस सिंतेसाइजर. हम जो भी टाइप करेंगे, ये वही बोलेगा. आतंकवादी यही तकनिक इस्तमाल करते हैं. भले ही आपका CCTV हैक हो जाए, पर कोई अंदर जाकर वायरलस एडप्टर इंस्टॉल करें तो ही हो सकता है. लेकिन कमिशनर ओफिस में, जैसे सर? कमिशनर एसी मेकानिक से इंटरनेट तक के लिए वही फोन करते हैं. अब जाओ ना. डाइल फोर हेल्प. जल्दी करने तो कुई आ जाएगा. काम दो. हेए, पहले इस एडप्टर को डिसकनेट करके नेट वर्क को क्लोस करो. ओके सर, फिक्र मत कीजिए सर. अगॉस्ट 15, रॉबरी केस, अल्मुस्ट क्लोस होने वाला है. क्या अप्राधी का पता लग गया है? क्या अप्राधी का पता लग गया है? कब पकड़ने वाले हो? क्या उसे पकड़ पाएंगे? तुम जो इस तरह के सवाल पूछ रहे हो? इनका जवाब मैं अभी नहीं दे सकता. लेकिन एक बात जान लीजिए, वो भले ही पाताल में भी क्यों ना हो, ना तो वो हमसे बच के जा सकता है, ना ही अंडरग्राउंड हो सकता है. धैंक यू. चंदुरू, मेरी को समझ में नहीं आ रहा है. What's happening? सरुन के प्लान का बेस डाल फोर हेल्प ही है. वो आपको फोन करके, आप मेरा कुछ नहीं बिगाड सकते हैं, ऐसी हमें चेताव नहीं दे रहा है. लेकिन इस पार हमने सीधा उसके इगो पर चोट की है. इसलिए मुझे पूरा यकीन है कि वो जरूर आपको फोन करेगा. बात कीजिए, सर. चाहे जितने भी आई-पी अड्रेस के पीछे चुपा हो, हम पकड़ लेंगे. हेलो? Mr. Commissioner. Yes, sir. बच नहीं सकता, नहीं अंडरग्राउंड हो सकता है. तुम्हारी इन बातों का दम तुम्हारे चेहरे पर नहीं दिखा. तब ही मैं समझ गया कि तू मेरे लिए जाल बिछा रहा है. इस वक्त मैं तुस्से बात नहीं कर रहा है. तेरे पीछे छुपकर जो मुझे सुन रहा है. उस IT वाले दिमाग से बात कर रहा है. हेलो, Mr. Mastermind. सुन रहे हो? कॉल तीस सेकंड से जादा पार कर गई है. क्यों? तुम्हारे IT अनिलिस्त ने बता है नहीं? तीस सेकंड तो क्या? तीस गंटे भी क्यों ना लग जाएं? तुम मेरी पर्च्राइं का भी पता नहीं लगा सकते. मेरे लोकेशन जाओगे, तो क्या मुझे पकड़ोगे? तुम्हारे लिए एक सर्प्राइज. 00100, ये कोड़ फीट दरो. सर, लोकेशन ओन स्क्रीज जाओ. ये ही है मेरे लोकेशन, आज़ाओ. पल्लाओवर हमके पास एक फैक्टरी है. मुझे गड़बर है सर्प्राइज? मुझे गड़बर है सर्प्राइज? मुझे गड़बर है सर्प्राइज. मुझे गड़बर है सर्प्राइज. मुझे गड़बर है. ये इस केस में हमारा मेज़ा ब्रेक्ट्रू है. मारी मुझे के नाम से इस्तमाल किया गया ये मोबाइल नमबर. पूरे चन्ने शहर में डायल फॉर हेल्प के जरीए इस नमबर से सर्विस किये गए घरों की संख्या है 413. इन 413 घरों में बुढ़े जो आराम से जीते हैं उनकी संख्या है 108. इन 108 में से 50 घरों में चोरी हुई है तो बाकी के 58 घरों में भी चोरी करने जरूर आएंगे. ओके सो इमीडिटली बाकी घरों को अपने सर्विलनेंस में लाना होगा राइट? गायतरी अब जल्दबाजी नहीं जल्दी और जोश में आकर जो गल्ती करता है उसे दोड़ कर पकड़ सकते हैं लेकिन जो ना भसने के लिए होशियारी से गल्ती करता है वो हमें दिखाई भी नहीं देगा. पुलीस डॉक के सूमने से ज्यादा सेंस उसमें होती है अगर हम निगरानी रखेंगे तो वो पूरी तरह से सतर रखो जाएगा इसमें एक और बात है जिस पर खास धिहान देना है मारी मुत्तु के नाम पे ये जो नंबर है वो अक्टिवेट हुआ था पिछले साल जनवर नहीं हुआ क्यों एक चोटा सा SMS यहां तक की WhatsApp भी नहीं गया कभी नहीं ऑगस्ट 15 इंडिपेंडेंस टे पूरा चन्ने शहर जिस दिन सबसे ज्यादा सिर्विलेंस पर रहता है जब पूरे शहर की पुलीस अलग-अलग जगहों पर तैनात रहती है उस दिन शहर के कई सारे महलों में जो पुलीस पट्रोलिंग की जाती है वो 95% तक कम हो जाती है और इसलिए उन्होंने उसी दिन को टागेट किया कमिशनर को जब दुबारा कॉला है जब हम अक्यूस को ट्रेस कर रहे थे उसी ने हमें एक पोर्ट दिया और खुद की लोकेशन बता दी उसका दिया जब हम उस जगह पहुँचे तो वहां की एक दिवार पर यही नंबर लिखा हुआ था लेकिन थोड़ा सब अलग तरीके से सारे जीरोज छोटे थे लेकिन पीच का वन बड़े साइस का था जब मैंने इसे सिफ एक नंबर की तरह देखा तो मुझे कुछ नहीं मिला लेकिन जब इसे एक सिंबल मान लिया तो मुझे एक क्लू मिला कैसा क्लू? वो कोई नंबर या पासकोड नहीं है चेस की रानी का क्राउन सिंबल है अक्सर लोग चेस में राजा को हाइलाइट करते हैं लेकिन यहाँ रानी को हाइलाइट किया है तो शायद हमारे ये मुझे रानी पावफुल होती है चंद्रों तो यही सोचकर हाइलाइट किया होगा ना? यह राइट गाय थी। लेकिन उसके लड़की होने की सिर्फ यही वज़ए नहीं है। हमारा दूसरा क्लू है फिंगरब्रेंस। जब अपनी लोकेशन बता कर उसने हमें बुला है। तो वहां कुछ नहीं मिलेगा मैं जानता थै। लेकिन पता है मैं फिर भी वहां तेजी से क्यों गया है। क्योंकि चोर कितना भी चाला क्यों ना कोई ना कोई क्लू पीछे जरूर छोड़ता है। सफाई से सारा डेटा क्रैश करने वाले ने। ब्लास के बाद फिंगरब्रेंट भिमिट जाएंगे ऐसा सोचा। लेकिन फिंगरब्रेंट इरेज नहीं होएं । बायो कहमिकल अनलिसड से पता चला कि उसमें अमेनो असेड का लेवर्ल ज्यादा है अमेनो असेड ज्यादा होती है। इनों असर की मात्रा ज्यादा होती है। हमने जिन से पूछताच की, उन्होंने यही बताए कि दो लड़कों ने मास्ट पहन कर चोरिया की है। तो आप कैसे कह सकते कि यह औरत है। चोरी दो लड़कों नहीं की है। लेकिन उनके पीछे का मास्ट माइंड एक लड़की है। हम उसे ट्रेस कर रहे हैं फिर भी। इतनी हिम्मत से जिसने अपना लोकेशन दिखा है। उसने अपनी आवास क्यों बतली। इन सारे डीटिल्स की वजह से हम इस नतीजे पर पहुँचे हैं। कि वो क्रिमिनल एक औरत है। इतने दिनों से जो हमें धूल चटा रही थी। वो एक साधारन औरत है। सर मैंने जिर्फ औरत कहा। साधारन औरत नहीं। आने वाली 23 तारीक को सरकारी समानों के लिए प्रदान मंत्री चन्न नहीं आ रहे है। तो आउगस्ट 15 से भी ज्यादा डबल सिक्यूरिटी अरेंज करने के लिए सीम ने ओर्डर पास किया है। और इसलिए ठीक उसी दिन उन्होंने पकका टागेट ब्लान किया होगा। पिंजरे में भसने वाले चूहों की तरह वो हमारी जाल में भस जाएंगे। इस मैट्रा तुम मुझे हरानी की कोशिश कर रही हो इसलिए तुम मुझे जीत नहीं पा रही हो। आपकोर्स लीला, आपका लास्ट ओपरेशन फेल कियो होगया। कश्मीर में एक बहुत एक कॉंप्लिकेटड बाम डिसाइन था। आखिर के वन ट्वंटी सेकंड में मैं डिफ्यूज करने के लिए गया। दो पुलिस ऑफिसर्स उस ब्लास्ट में माले गए। बस इसी बात का दुख है। घबरा गय थे गणेश। जोतर साल की उमर में दो-दो हार्ट अटेक जहल कर। मेरी मा मेरे लिए अभी भी जिन्दा है इतना प्यार करती है। और बिन मा की ये बच्ची ही उस वक्त मेरे दिमाग में चाही हुई दिलीला। ऐसे मैं… घबराहट। भार्ट सर्जरी करने वाले सर्जन को और तुम जैसे बॉम स्कॉर्ड वाले को तभी घबराहट नहीं होनी चाहिए। मा से बहुत प्यार करते हो न। वो तो मेरी जान है। हाँ, मेरी भी। लीला। हाँ? जफे छोड़का जा रही है। मेरी प्यारी गड़िया। तुने जो छुआ मोती बरसा। तुझे पाना है भाग्य मेरा। धड़कन में तु हसे सांसू में मेहके। हर पर मुझ में शामियन बस तुही तो है। मीठी पपी पाके मन भर जाता है मेरा। तुम हो रानी सुनके दिल खिल जाता है मेरा। लनही से कुड़िया तु मेरा मा कल है। यहां तुही खुशिया मेरे रानी तो है। शत्रंज में हार जीत का फैसला करती है। यह रानी। रानी की दया के बिना कोई राजा जीत नहीं सकता। रानी का विरोध करने की ताकत किसी के अंदर नहीं है। इसने अगर जीतने का फैसला कर लिया तो किसी भी अंदर जाएगी। मेरी रानी। तेरी बाहूं में जाहे हर पल मन रहना ये। लगता है चहरा है बस अपना साँचे। ओ मा दुनिया है तु मेरी जान है। ओ मा बस यही बात जानू मैं। धुन्धों अंधा उन सूर न डिखता है। एक तूझे के बिन अपना कोई ना साहारा है। लिला उन लिला किदा वा। लिला लिला इधा रहे। तु बहाँ चागए लिला बहाँ चागा। इसे माफ कर दो, माफ कर दो चुछाए। जोड़ों काने तुझे। लिला माफ कर दो इसे। मा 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 क्या हुआ मा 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 क्या हुआ मा मा हँआ का का बस एक पेट भर खाना जेव में क्या है ए Auch जेश भाहब़ है पढ़ि बेड़ है वक विए शेश मा, तुम मुझे छोड़ कर कहां चली गई मा, तुम मुझे बहुत याद आ रही हो, तुम्हारे बिना मैं कैसे जी पाऊंगी मा? जाब उस लीला को ले जाकर अनाथ आश्र में छोड़ दो, नहीं तो मैं खुद इसे जान से मार दूँगी, उसको देखते ही चिड़ होने लगती है अभी अभी तो उसकी मा को मारा है, इतने में ही अब तुम पे भरोसा करके कोई फाइदा नहीं, उसकी कहानी कैसे ख़दम करनी मैं देख लूँगी अब तुझ में भरोसा नहीं है, मैं खुद ही देख लूँगी, जैसे उसकी मा को मारा वैसे मार दूँगी तेरी बात कभी ठुक रही है क्या, फिर भी तुएगी ये अरे इतनी जल्दी भी क्या है? जब तुझे मैंने बोल दिया कि मारेंगे, इतनी जल्दी काई को, इतनी बरेशान क्यों हो रही है? तुम क्या चाती उससे उठा के अपनी गोद में खिलाओं? चुपचाब उस लीला को ले जाकर अना असासर में छोड़ दो, नहीं तो मैं फूद इसे जान से मार दूँगी तुप देख से ही स्चिर होनी रुखती है, मेरी बात को में जरब समझ नहीं आ रही है चाती तुर मेरे बे क्यों उठा रही है? आपके जाने को! दीदी, बात बढ़ियां दीदी मेरा मानना है कि आज तक इस तरह से वो भी 15 अगस्त के दिन 50 घरों में जेवर पैसे मिलाकर 7 करोड का डाका डाल कर अभी भी पुलिस में पकड़ाए बिना हम लोग मस्ती से गूम रहे हैं ना तेरा जवाब नहीं अब समझ में आया दिदी, प्लमबा, इलेक्ट्रीशियान, एसी मेकैनिक ये सब सीखने के लिए हमें क्यों मजबूर किया वो भी बिना किसी समबंद के मरे हुए मारी मुत्तू का नम्मर डाल के पुलिस के आखों में धूल जोकी वाद दिदी, क्या प्लान बना है? दिदी का जवाब नहीं लेकिन एक बात हम दोनों को समझ में नहीं आई क्या? तू नहीं पुलिस वाले को फोन किया और अपनी जगे भी दिखाई और सारा चकना चूर कर दिया, क्यों दिदी? कितने मुश्किल थे सब्रेडी किया था? अभी तक पुलिस से पकड़े नहीं गए हो, इसलिए खोश हो रहे हो ना? इसलिए? क्योंकि एक भी सबूत नहीं मिला, अब उस जगा की ज़रूरत नहीं थी, इसलिए कैसे दिदी, बीना कॉलेज गये, तुम कंप्यूटर को अपने उगलियों पे न चारी हो? जुनोन हो तो कोई भी कुछ भी सीख सकता है मैं सीख कर ये लीकली करती, तो इसे एथिकल हैकिंग कहते बिना एथिक्स के इस शहर में हैकिंग ही काफी है इल्लीकल इस अन्यू नॉमल पर ये तुम्हारी समझ में नहीं आएगा कुछ भी हो दिदी, कंप्यूटर को तुम बढ़िया ना चालेती हो मेरी बात ध्यान से सुनना बोलो दिदी पिछली बार के प्लान के जैसे ही बाकी के 58 घरों में भी बड़ी चालाकी से काम करना है और ये शहर छोड़ कर जाना है समझ गई ना? ये लोग, आज कौन सा दिन है याद है? क्यों? उन लोगों को पकड़ने का दिन है तीन साल पहले जब तुमने मुझे पहली बार देखा था वो दिन है सी एम आ रहे थे कड़कती धूप में जब बीच सड़क पर ड्यूटी कर रहे थी और अचनत बेहोश हो गई जहां सारे लोग तमाशा देख रहे थे वही तो मुझे उठा कर हॉस्पिटल के लिए भागे थे ये दिन भला मैं कैसे भूल सकते हूँ लेकिन वो तो भूल गया ना हॉस्पिटल में तुझे भरती कराके तेरे होश में आने से पहले ही गाइब हो गया भला हो इस मैगजीन के फोटोग्राफर का जो इसकी फोटो उसने कवर पेज पर छापी तब इसके बारे में पता चल पाया नहीं तो मैं नहीं तो? किसी अमीर लड़के से तुमें इसकी शादी करा देते यही न जंदरू मेरी बात सुनो न प्लीज अरे नहीं नहीं ऐसी बात नहीं है खैर वो छोड़ो सुना है किसी ने तुमारा मेडल चुरा लिया है जो अभी तक नहीं मिला चो चो जी अरे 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 क्या कह गया उस दिन मेडल की बात करते इसने चाटा जड़ दिया था आज तो मैंने चुराने की बात कर दिये पता नहीं क्या करेगा मुझे माफ कर दीज़े जुबान फिसल गई क्या अंहीं I'm sorry मारा था उसके लिए या जो मारने वाले उसके लिए जो भी वो आप मुझसे उम्र में बड़े हैं मुझे हाथ नहीं उठाना चाहिए था गायतरी प्लान के मुताबिक सब रेड़ी है उन बाकी के 58 घरों में टाइट सिक्योरिटी है घरों के बाहर नहीं घरों के अंदर अननेकर थार्ड एवरी वी आरेड़ी सर लोग्या कॉलेनी सालीक रामम वी आरेड़ी सर अगर इस बार फिर से कोई गड़बढ होई तो पूरे पुलिस डिपार्टमेंट को सर जुकाना पड़ जाएगा इफ एनीफिंग, कीपी पोस्टेट, ओके? ओके, सर हमारे सर्वेलिंस के एठावन CCTV कैमरे क्रेश करती है, सर अब हमने जो घरों के अंदर हिड़न कैमरा लगाए हैं, उनका फुटिज स्क्रीन पर ला चित्रा, लास्टाइम जहां रॉबरी होई थी, उसका जोन माप दिखाना ओके सर, इसान स्क्रीन सर कंट्रोल रूम में फर्स्ट पोन कॉल कॉन सा था सर, नमबर फिफ्टीन, सेकेंड स्ट्रीट, अडिया सर नेक्स लोकेशन नमबर टू, इंदरानागर, अडिया सर जिस ओर्डर में चोरों ने चोरी की, उस ओर्डर को पिन करके दिखा अब जो खर निगरानी में उन अठावन घरों का जोन माप दिखा लागाएं ओके सर ओन स्क्रीन सर अनानगर टू, वलसर वाकम, लेफ्ट कॉर्णर में जो वलसर वाकम का एड्रेस है, उसे जूम करो सर, नमबर ट्वेंदी त्री, चोदरी नगर, वलसर वाकम सर क्या नमबर है? नमबर ट्वेंदी त्री और इसलिए उन्होंने उसी दिन को टागेट किया वहीं पर पहली चोरी होने वाली है पिछली चोरी कौन से दिन हुई थी? और कौन से घर से चोरी की शुरुआत हुई? आज की डेट है, 23 पहला गर कौन सार, नमबर 23 चोदरी नगर, वलसर वाकम, चाथुआ अडियार टू सी एटी कॉल्नी, वो भी उपर से नीच है इस बार रिवर्स पाटन, वलसर वाकम टू अनना नगर, यानि नीचे से उपर शन्मुगम, यस मैं, संभल के रहना, सस्पेक कभी भी अटैक कर सकता है, ओके मैं, कीप मी पोस्टेड कोकिला जी आज नहीं आई? ओके, लेकिन आज पर किसली ले गए? ओमाइग गॉड़ ए, राइट बड़ी का इंचाँ फोन उठाँ फोन उठाँ फोन उठाँ चौदरी नगर 2nd Street, फिड़न कैमरा का फुटेज दिखाँ ओन स्क्रीन सर्फ ये जड़ा काड़ी दो हाँ बलो दीदी ए बालू, लांग कैंसल, अबॉट क्यों? अभी तो एक घर में भी नहीं गुसी पागल, हाथ में जो भी है, गन, फेसमास, किसी कच्रे के डबे में डालोग और जो पाइक चुराई है, उसे कही कोने में खड़ी करके पहले वहां से निकलो इमेडियेटली, नाव! क्या हुआ इतना घबरा के उरही हो? यहां तो दूर दूर तक पुलिस वाला नहीं है पुलिस घर के बहार नहीं है, घर के अंदर है अभी के अभी बहां से निकलो चल दी अरे क्या हुआ? ए रान कैंसिल, कड़ी गुमा चल क्या हुआ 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 ध्यान मद दे ध्यान मद दे नमस्ति सार्ण चल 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 यह बाइक किसकी है बाइक हमारी है खराब हो गई है इसलिए ऐसे लिजा रहे है यह जो पूटा है कभिश्ण के साले की बाइक चुरा के मुझे कहानी सुना रहा है चल बैठ तीचे बैठ नीचे बाइक चोडी में पकड़ रहा है जरा समल के जानता है तो चुप चाब है वल सर वाकम पुलिस कंट्रोल गॉड माणब येस डाइल फोर हल्प के बोर्ड में बजा है मैडम वेट करने के लिए काऊ सर और इंतिजार नहीं कर सकते बोल कर चिला रहे हैं यह क्या है सर यहां बिठा कर हमारा टाइम वेस्ट कर रहे हैं हम लोग बिजनसमेन है हमारा हर एक सेकंट कीमती होता है मेरी नजर में तुम सब के सब क्रिमिनल्स हो तुम और तुम्हारी कमपनी हाpaid क्या इस डूरी के लिए कोई जवाब है अगर कोई मर जाए तो उसकी अर्थी का सामान भी ऑनलाइन बुक करते हो इससे ज्यादा डेटा क्या हमने लिग किया है जिस दिन से लोग टस्क्रीन फोन खरीद के डिजिटल वर्ल में आये हैं तब ही से सिर में लगाने वाले शैंपू से लेकर पैरों की चपल तक इतना ही नहीं उसे पसंद हो या ना पसंद कम्प्लीट डेटा लीग होगा ही इसलिए आज कॉर्परेट डिजिटल वर्ल का ये दस्तूर बन गया है सार पिछले हफते तिरुपती जाने के लिए जो ऑनलाइन से एक इट बुक करवाते ही पांस मिनट में पचातर मेसेजेज बेजे उन सब का कारान ये कॉर्परेट वाले चोरों चक्के ही हैंने सार लूटे रहें के यानि जो चोरी हुई उसमें तुम्हारी कंपणी का भी हाथ है ये तुम खुद मान रहे हो सभी कहा ना सबसे पहले ये जो डायल फॉर हेल्प नाम है ना ये बदलो लोगों का सैंसिटिव डेटा मैंटेन करने वाले तुम लोगों को उसे सिक्योर करने का सेंस नहीं है 50 घर अपनी जिंदगी भर के कमाई खो बैठे और तुम लोगों को ये मामुली बात लग रही है इतना सब बोलने वाले तुम लोग, हमारी परसनल डीटेल के मिस्यूज के लिए कमपनी जिम्मेदार नहीं है ऐसा डिस्क्लेमर डाल सकते हो हिम्मत है सर, बिजनेस कैसे चलाना है ये आपको हमें समझाने की ज़रूरत नहीं है इन फाक्ट, हम अपना इंटरनेशनल स्टैनर्ड मेंटिन कर रहे हैं कवर्मेंट रूल्स के मताबिक हम सारे नॉर्म्स फॉलो करते आ रहे हैं ओ, ये बात है कुमार सर ये तुम्हारी कमपनी की लास्ट फाइनेशल एर की आन्यूल रिपोर्ट है इसमें सिक्योरिटी सॉफ्वेर अपडेट के लिए बहुत बड़ा अमाउंट दिखाया गया है आपके डेटा सर्वर का फाइरवोन जो कि सिक्योरिटी देता है 2015 से अपग्रेड नहीं हुआ है इसके लिए क्या जवाब है सर ऐसा है तो इन सब को ले जाकर जेल में ठूसते है कानून छोटी मोटी रोटी चुराने वालों के लिए कुमार ऐसे करोडों की चोरी करने वालों के लिए नहीं तुम लोगों को शर्म नहीं आती अगर ये मैं बाहर मीडिया को दिखा दू तो कंपनी बरबाद हो जाएगी तुम्हें बोलकर कोई फायदा नहीं जिस दिन से लोग आउनलाइन पर भरोसा करने लगे हैं तभी से तुम लोग उन्हें लूटने लगे हो इस केस से जुड़ी किसी भी जानकारी के लिए तुम्हारा फुल कोपरेशन चाहिए वह अवगेट लॉस्ट सर्फ अनिधिंग सस्पिशिस नथिंग वो मारी मुट्यो की पत्नी हमारी निगरानी में है ना मारी मुट्यो की पत्नी ही नहीं इस केस में जिस जिस से पूछताज किये है उन सब को निगरानी में रखा है सम्टिंग स्विशी घर में हमने एक छोटी चे पार्टी ओगनाईज की मा का आज 75 बद्ध है आपको आना होगा गनेश मुझे थोड़ा काम है मैं बाद में फोन करती हूँ सम्टिंग इस रॉंग क्यों अभी तो एक घर में भी नहीं गुसे पुलिस के हाथ तो नहीं लग गए क्या हुआ इतना घबराक हुआ रही हो यहां तो दूर दूर तक पुलिस वाला नहीं है नहीं बाई की चोरी में तो नहीं बस गए आज वो लोग मारी मुद्व की पत्नी को फिरसे इंक्वाइरी के लिए लेकर गए है मतलब रहती है वोगार तो दूर के लेकर वी लेकर दादी को होशागा भी आख चुलिस यहां चुलिस के लिए जुलिस के लिए भी नहीं बस बसमें प्रूशना मलीक, तो खूशना हम भी नहीं जो चाहिए था वो ले लिया ना अब निकलो यहां से उसे मत ले जाना यहां से जो चाहिए ले लो वो मेरे बेटे की जान है उसे भाईया उसे दे दो वापस यह लो यह रख लो वो देदो मेरे बेटे को देश का दिया हूँए संहान है वो यह रखलो वो देदो वो वापस मुझे वो मैंने बहुत विंती की, उन्होंने मेरी एक नहीं सुनी, पैसे वगे रे गए उसकी चिंता नहीं है, वो तेरे पिता की जान है, उसे छोड़ना नहीं, कुछ भी करके वापस लिया, वो मेरे पिता की निशानी है, छोड़ूंगा नहीं, असर तालिस खंडे रुख जाओता थे, तो यहां की चिलारा जाके ठाने मेरी भूट लिखाँ, वहाँ जाने पर तेर होजाएकी, क्या हूआ क्या बात है मैडम इसकी बाइक चॉरी हो गई अभी अभी आए मैडम पांच मिन पर नहीं हुए धून के दीजे ना प्लीज मैडम यह कह रहा है ना थाने जाओ और रिपोर्ट लिखवा लो प्लीज मैडम बहुत मुश्कल से वाइक का कलर क्या है इसका नंबर क्य FZY TN19 AL3121 सर ली सर ली सर ना री सर कुछ भी कर के ढूंड के दिलाधीजे ना सर रॉसर वह मेरी पाईक सर को चुराय के यह कि दा यह सर यह तल्या सर ट्या ली एक ड़िए यह तल्या सर पास इस हॉस्पिटल के वाड़ बॉई और आटो स्टैंड से किसी ड्राइवर को CCTV रूम में बुला रहा हूँ अरुन मैं शन्मुगम बोल रहा हूँ ब्लॉक नमबर टू से एक वाड़ बॉई और आटो स्टैंड से एक ड्राइवर को फारण CCTV रूम में भेजो सर यहां से जो आखरी अम्बूलेंस गई उसकी वाड़ बॉई को फोन लगा किसलिए सर फोन लगा ना ओके सर यहां से जो आखरी सवारी ले गया उस आटो ड्राइवर को फोन कर हां बोल क्या हुआ गुना पुलिस तुमसे कुछ बात करना चाहती है यहां हां हां सर गुना लाइन पे है मुझे था गुना ग्यान से सो बुलिए सर तेरी आम्बूलेंस के आगे या पीछे एर से वाइड यामा टिन-19-a3212, कहीन दिखाए दे रहे है कुएक कि नहीं सर बैसी कोई गांडी नहीं है मनी एक मिनट लाइन पे रहना सर बज़य कुछ नहीं कुछ ने ही तुम्हारी आप्टो के आगे है पीछे वाइड यामा TN 19 AL 3121 पहिं दिखाए दे रही है के? बैढे देख्था हूँ सर जदी देखा सर आप जो गाड़ी बता रहे वैसी कोई गाड़ी नहीं है ठीक से देखो ठीक से देखा सर कोई गाड़ी नहीं है सर एक मिनट सर आपने जो गाड़ी बताई वो मेरे साब नहीं खड़ी है उस गाड़ी से तुम्हारी नजर नहीं हटनी चाहिए ठीक है सर तुम दोनों जा सकते हैं ओके सर दस मिनिट के अंदर वो दोनों मुझे यहां चाहिए गायत री सर यही मेरी बाइक है चल उतरो चल दोन उतरो सर यही मेरी बाइक है यो लो तुमारी चाबी थैंक यू सर बाइक चुराओगे बाइक चुराओगे लोग एक पाई जमा करके पाई खरीते और तुम उसे आसानीते चुराओगे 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 हाँ, सर, ये लोगच。 चेंद खेचने के लिए, खोन करने के लिए ऐसे ही चोरी की बाइक का इस्तेंुमाल करते हैं। इसलिए तो कहात कि इन्हें पकड़कर कितनी ओर्रतों की सोने के चेंद बचा लीगे तेते हिं। मारिए शर। हाँ, सर। जिन घरों मैं अरेस्ट हुए उन्हें लेकर आ अरे यह क्या गाड़ी खरिदने वालों से जाधा गाड़ी चुराने वालों के संख्या बढ़ गई है तुम दोनों जड़ा यहां न अरे इधर उधर क्या देख रहे हो दोनों बाहर निकलकर इधर आओ नाम क्या है बालू सर और तेरा नाम क्या है यही पुछेंगे ने सर तेरा नाम क्या है बाबू सर गायत्री जड़ा इन दोनों की केस हिस्ट्री निकालने ATM की चोरी करके जेल में बन थे बस दो दिन पहले ही दोनों जेल से रहा हुए है और निकलते ही चीन स्नाचिंग करने के लिए बाइक चोरी की है S.N. का स्टेटमेंट है ATM रॉबरी जा आउट ए तु इधर हा मेरे पती को मरे हुए दो साल हो चुके है दो ही लोग उसके लिए डाइल पो हेल्प नाम की डिटा सर्विस है ना कमिशनर एसी मकैनिक से इंटरनेट तक के लिए वही फोन करते हैं अब जाओ ना प्लमबर को फोन किया वो आई नहीं रहा है मेडम बात्रूम के नल में पाजी नहीं आ रहा मेडम प्लमबर इलेक्ट्रिशिन हम इने कैसे बोल गए अब प्लमबर जाओ प्लमबर झाल तुम सब में कोई प्लंबर है क्या नल खराब हो गया कोई ठीक करेगा तो बिना के इसके रिहा कर दूंगा कर दो तुम सब में कोई प्लंबर है क्या रिए है क्या रिए कर दो बिना कर दो अर्णीघ कर दो अर्णी है कुमार, इन दोनों की जन कुंडली, मुझे दस मिनिट में चाहिए. ओके सर. चंदरू, हम तो किसी और अउरत को ढून रहे हैं, ये दोनों तो कोई जगली लग रहे हैं, छोटी मूटी एटियम की चोरी में पकड़े गए हैं, और तुमें ने लेकर, एटियम, एटियम के अंदर माच जाओ भया, पहला ही पंधर अगस्त के दिने से एटियम में चोरी हुई हैं, इग्जाक्ली, ये दोनों के दोनों, एटियम की चोरी में पकड़े गए थे, वो चोरी पंधर अगस्त को ही थी का ज़रा चेक करना, ओके, इंस्पेक्टर, बालू और बाबू की एटियम चोरी का एग्जाक्ट डेटो टाइम, चेक करके बताओ, चल्दी, ओके मैं, सर इनके बारे में पता चला है, कि बच्पन में इन्होंने छोटे-मोटे क्राइम्स किये हैं, इनके माबाप नहीं है, बस एक दीदी है, वो भी सगी नहीं है, सौतेली दीदी है, नाम है लीला, लीला, ये करती क्या है, चैंपियन चेस एकाड़मी में, चेस की कोच है, किस की कोच है, चेस की कोच, वो कोई नंबर या पासकोड नहीं है, चेस की रानी का क्राउन सिंबल है, चंदरू, वही भी मारी मुत्यू की वाइफ भी काम करती है, हलो, मैडम, बालू बाबू, जिस दिन ATM की चोरी में पकड़े गए, वो 15 अगस्ता, टाइम इबनिंग 5.47, स्पोर्ट, रोयल बैंक ATM, CIT कोलनी मैडम, ओके, चंदरू, यूर 100% राइट, ये ATM की चोरी और रॉबरी हुई उसी ऑगस्त 15 की इवनिंग में, ब्रिलियंट, चंदरू, what are we waiting for, ऐसी धुलाई करूंगे कि सारी सचाई बाहर आ जाएगी, गायतरी, जल्दबाजी मत करो, यही दोनों अक्यूस्ट है, ये जानने के बाद में मैं बस देखती रहूं, मेरी बात सुनो, ये दोनों ही अक्यूस्ट है, ये कोर्ट में साविक करने के लिए हमारे पास कोई evidence नहीं है, उसका इंतिजाम मैं करूंगी न, चंदरू, हे, केस ठीकेगा नहीं, ये लोग अपनी चालाक इसे बड़े आराम से छूट जाएंगे, ये बचने नहीं चाहिए, चंदरू, तुम इस केस में emotionally affect हुए हो, सिर्फ इसी वज़ा से मैं चुप थी, और इतनी दूर तक अलाओ किया, इसके आगे मैं संभालूंगी, पागलों जैसी बाते मत करोगा इतरी, ये थर्ड रेट क्रिमिनल्स नहीं है, प्लान करके स्टेप बाइ स्टेप सारे लूपोल्स बंद कर चुके है, ये तो इनकी बतकिस्मती है, जो हमारे हत्ते चड़ गए, साब को सिर्पेवार करके मारते हैं, पूँच पर नहीं, ये गाहित्री, जैसा कहता हूं करो, पूँच आप नमस्ते सर्थ, अरुन, येस मिस्स, एक मिनिट, can I play, okay uncle, thank you, hello, कौन हो तुम, कौन हो तुम, तुम्हारो अपोनेंट, what, दुश्मन, गेम में, गेम में, गेट आउट, भार जाने का डर है, फट से बाहर जाने के लिए बोल रही हो, बस ऐसे ही, ट्राय करके तो देख लो, गुट जोक, ले, ऑुट भार जड़ोक, झाल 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 कितना गंदा खेल रहे हो क्यूं, मुझे हराने वाले थे न एई, अगर मैं चाहती न तो दो ही स्टेप में तुम्हारा खेल खतम करते थी माइंड इट इतनी देर तुम्हें क्यूं खेलने दिया पता है एक-एक महरे को जब मैं उठा कर टाल रही थी तो तुम मेरे साथ खेलने के लायक ही नहीं हो ये प्रूव कर रही थी और तुम्हें तुम्हारी आउकात दिखा रहे थी अब इससे ज़्यादा तुम्हें हराऊंगी तो मेरी इंसल्ट होगी गेर आउट लीला रानी मारने से गेम खत नहीं होगा राजा को मात दे कर ही होगा चेक मेरी लीला मेरे पिता जी ने मुझे एक बात सिखाई दे दुश्मान अगर तुमसे ज्यादा चालाख हो तो जितना हो सके खुद को बेवकूफ बता क्योंकि तभी वो बेवकूफ के लायक अपना दिमाग इस्तमाल करेगा और जिस पल वो बहका तब एक ही वार गेम ओवर टिक है तुम हो कौन? भगवान समझे ले तू अपनी पूरी जिन्दगी बाहर खुशी से बिताएगे या सलाखों के पीछे सूखी रोटी खाएगे इस बात का फैसला करने वाला भगवान हूँ मैं हेई इस जस्ट जोक हिचकी रुख गई ना तिक है जंदरू क्या हुआ? मैंने उसे उकसा दिया है सब अपने आप बक्त देगी बेट करते है मिस्टर भगवान फुरा ओफ तर रिकॉर्ड बात करी इसकी को जब वो दोनों पागल नहीं लोटे तो मुझे लगा था पर मेरे सामने कौन टिक पाएगा ये सोच कर फुड़ा रिलाक्स हो गई थी पर तुम्होरे जैसा कोई आएगा ये नहीं सोचा था क्या कहा उन दोनोंने? पचास घरों में जो चूरियां हुई है उसकी मास्टर माइन मैं हूँ ऐसा कहा? यकीन नहीं इंपॉसिबल मेरे पैटन का पता लगा लिया है लेकिन मेरे खिलाफ तुम्हारे पास एक भी एविटेंस नहीं है सही कहा न मैंने छोड़ा होगा तब न ये है मेरा चैस अकाडमी का आईडी काड हारने वाली बाजी मैं कभी खेलती नहीं एक बार तुम्हारे बारे में कुछ भी जाने बिना मैं रिलाक्स हो गई थी और तुम जीत गए लेकिन अगली बार मैं ही जीतूँगी ये घमन देखने के लिए मैं खुदा आया था You're right मेरे पास कोई evidence नहीं है लेकिन मेरी एक आदत है छुपके खेलने से अच्छा है कि सीथा आमने सामने खड़े होकर खेल खेलो अब तेरे हर एक कदम पर बार करने के लिए मैं खड़ा हूँ मैं जीतने के लिए किसी भी हद तक जा सकती हूँ हार जीत मेरे लिए एक ही है लेकिन किसी मुकाबले में मैं पीछे नहीं हटता लीला अपने दिमाग को अगर तुने सही इस्तमाल किया होता तो शायद कोई साइन्टिस बन जा दी बट नाव इस टू लेट यूर गूइं तो बी बिहाइंड बास हेई तुम हो कौन कहां से आये हो ओके तुम इतने कॉन्फिडेंस से बोल रहे हो तो तुम्हारे लिए एक छोटा सा चालेंज तुम्हारी कस्टेटी में उन दोनों की जुबान से हो सके हो सके तो ली ला ये दो शब निकलवा के दिखाओ और फिर क्या कहा था साइन्टिस्ट बन सकती थी समय बदल गया है पैसों के बिना आज साइन्स भी नहीं बढ़ सकते अगर तुम वाकई में मर्द हो तो उनके मुस्से मेरा नाम बुलबा के दिखाओ अब चलू बी रेड़ी तो फेस मी इसना मगभी किसना बुगल देंगे गातरी स्टॉप डून्ट राटी स्टॉप मीना मैडम रुके मैडम गातरी हलो हलो ऐसे मारेंगे तो यह मर जाएंगे एई सुनो चंदुर साफ को फोन लगाओ अरे फोन मुझे दो मैडम मत मारी है वोन मी उठा रहे हैं मैडम नहीं नहीं मुझे मत मारना मैडम अंका चोर्द मैडम पीजे बहुत दर्द हो रहा मैडम मैडम आपसे एटीम में चोरी नहीं करूगा मैडम में करूगा ईएएएए एए एए ईटीम की चोरी बाईक की चोरी बोल बोल की जदा चालाग बनने की कोश्च मत कर पचास घरों की चोरी से लेकर डायल फॉर हेल्प तक की गड़बडी तक इन सब का पता लगा लिया हमने और उसे भी पहचान गए अगर शराफत से उसका नाम बता दोगे तो तेरे जिस्म में जान बची रहेगी नहीं तो तेरा नाम और निशाम मिटा दोगी नाम बता उसका ए बाबू माट रहे उसे थोगे बालू? माडम? इए! माडम? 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 इस प्रवो? आङ। आङ। प्रवो? वालू? पालू? आई बालू रादम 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 सब्लगे में रादम पुलिस को मारेंगे तो वो गोली नहीं चलाएंगे दीदी पागल अगर तुम्हें जान से मारतेंगे तो ये केस प्रूव नहीं कर पाएंगे इसलिए वो लोग तुम्हें जिंदा पकड़ने की कोशिश करेंगे गोली नहीं मारेंगे अब बता दिया ना अब तेरा नाम कोई पूछेगा ना तो ठोग डालूगा उसको तुमने कहा था कि गुली नहीं चलाएंगे वो पागल हो गई हो क्या कितनी बार तुम्हें समझाया कंट्रोल करो कंट्रोल करो देख लिया ना वो दुनों जब कस्टेडी में थे तब उसने हिम्मत से कहा मर्द है तो मेरा नाम उगलवा कर दिखा उगलवा कर दिखा तब भी तुम्हारी समझ में नहीं आया कि ये ज़रूर उनका कोई प्लान है गुस्से की वजह से मैं खुद को संभाल नहीं पाई एक बात बताओं कम बुद्धी वाला ही पागल नहीं होता ज्यादा गुस्से वाला भी पागल होता है कुछ देर के लिए पर तो चान निकल गए आइम सॉरी अपना खयाल रखना ठीक है गाहत्री गाहत्री बिल्कुल ठीक है उसका खयाल रखे सार लीला फ्लैट में नहीं है कहीं अंडरग्राउंड हो गई है वो एक्दम संकी है कब क्या करेगी कुछ कह नहीं सकते हैं वो सरूर मुझे ढूंटे हुए आएगी सार मा बोल लीला कैसे किया कैसे किया काम की बात कर तुम्हारे बापने अशोक चक्र मेडल लिया था ना चंद्रू अलाइस सुभाष चंद्रबोस उन पागलों से यही गलती हुई न कि उन्होंने ये मेडल चुराया ये ना चुराया होता या तुम्हारे घर में आखोसे होते तो तुम इसमें नहीं पड़ते और ना ही कभी मेरे सामने आते हो सकता है करण अर्जुन से बड़ा योथा लेकिन अर्जुन के हाथो करण की मौत होगी लिखा है तो उसे कोई नहीं बदल सकता मेरे लिए दुश्मन का खून करना जरूरी नहीं उससे जीतना जरूरी है लेकिन कभी हालाद हारने वाले हो जाएं वो जीतने के लिए खून तो करना ही होगा ना सर उठा कर देख पहले बार से तो तुम बच गए ये मेरी चुला ही दलवार नहीं है जो दलवार तुम्हारे इंतजार में है उसका बस एक सैंपल है गाहितरी ने तुम्हारे भाई को मारा इसलिए उसे मारना चाहते हो ना उसे मारोगे तो एक ही जटके में मर जाएगी तुम इससे मारो तो वो पूरी जिंदे की तरपती यही है वो जिसने मुझे मारा था इसे नहीं शोड़ूगा बापरी आवास तो यहां तका रही है ए मिलिटरी तु मारेगा यह मैं जानती हूँ तेरी दुखती नस क्या है पता है गायत्री हॉस्पिटल में ही है ना मेरे दोनों भाईयों ने उसे घायल किया उसी से तो इतना तरब किया अब मैं जाकर उसका पूरा काम तमाम कर दूगी दो जानों में से कौन सी जान बचाएगा तो आप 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 आजा अब खड़े खड़े पेगर बार उसे अड़े अड़े उसे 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 पर आप C आप आप इस किर दो है पंदो, चलो上े उसे यसी किया उसे例 को उसे स्वात्यारा उसे पाउल बाह भाओल बाहएषर नहाएथ ऐसे भाह ऐसे जापишь अए? अए वख अइचव mínimoar अए वाय तरखंद, भंछ वाय तरखंद बुटे बुटे झाल को... प्रवार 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 प्रवा अआ! किसको बिएングोबटे方 किसको न अचता किसको बिएмов क्थज esti सब्पोरे थेसि presenters हेलो? Nooooooooo!! Hello, hello? Hello? Hello, hello ?! Hello? Hello? हेलो हेलो कौन है हलो हलो महां कोई पोलीस वाला उतो भूल्दाओ आपके लिए फोन है जल्दी है हलो हलो कियो सार जो पोना अगो करो अब क्या सार अग पुछ कर दो दो, अब डड़ाय जो, अब तो तो, टाए हू हूँ अए रहा, वाँ पर नाद रहा इनको हुवडर 06 00 वर यर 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 रहा हुडर लीला, तुझे लगता है, गेम रिवर्स करना सिर्फ तू जानती है, मैं नहीं जानता है जो का है, वो जल्दी करना कॉंस्टिबल, फॉरन काहितरी के कमरे से दो कमरे आगे जाकर खड़े हो जाओ बाहर सिर्फ एक ही पुलीस वाला खड़ा है, इसलिए काम हो जाएगा मत सोचना, यूनिफॉर्म में सिर्फ एक है, सिविल में साथ है लीला, तेरा खेला भी खत्म कर सकता हूँ, पर नहीं करूँगा तुझे चैलेंजिस बहुत पसंद है न, इसलिए 24 घंटे की महलत देता हूँ, मेरी नजरों से बच के दिखा अगर तुब बच गए, तो तुझे नहीं ढोड़ोंगा, इसलिए अन ओपन चैलेंज क्या कहा था तुने, बी रेडी टु फेस में, अब मैं कहता हूँ, दुआ कर कि तु मुझे ना दिखे, अगर दिख गए इसलिए 24 घंटे की महलत देता हूँ, मेरी नजरों से बच के दिखा, दुआ कर कि तु मुझे ना दिखे, अगर तु बच गए, तो तुझे नहीं ढोड़ोंगा, इस अन ओपन चैलेंज हैलो, बॉम डिफ्यूज करने आपका लड़का गया था, हाँ तो क्या हुआ? अच्छानक से बॉम फट गया, और उसके चीथड़े उड़ गए, समीन से उसके चीथड़े उठाकर जमा किये जा रहे है, गनेश, कमिशनर आ रहे है गनेश मुझे सब्फोकेशन सा हो रहा है, मैं थोड़ी देर के लिए टेरिस पर जाओ, माया, मिस को पर टेरिस मे ले जाओ, ओके पापा मेस, आये ना हारने वाली बाजी मैं कभी खेलती ही नहीं मुझे अभी नहीं खेलना, थोड़ी देर मुझे ऐसे ही छोड़ दो तो ठीक है, मैं नीचे जारी हूँ कहां जारी हो, तुम्हें तो खेलना था ना, चलो खेलते हैं कि अईending कि उनला हम फ्ड़ी है? अईगक दो प्वेल हों एडिंझव एडिपल आएभान यबसา हुम्ह मैं आप चारो दरब से फज़ गई है मैं जीत गई ना हाई लीला बेटा अंकल जड़ा नीचे जाकर खेलो तुम्हारे कोट से मुझे कुछ ज़रूरी बात करनी है जा ओके अंकल बाई मेस लीला सोचा था 24 गंटे तो आँख मिचोली खेलोगी उन तो 10 गंटे में ही फस गई पता है ओवर कॉंफिडेंट लोगों का माइनस पॉइंट क्या होता है उनके यकीन में ज़रा से भी दरार आई तो बरबाद हो जाते हैं तुम्हारी तरह सुनो सर नीचे उस बच्ची की रूम में तीन स्कूल बाग होंगा उनमें से एक स्कूल बैग उस बच्ची का है और बागी दो स्कूल बैग इस बच्ची के उसी में इसके लूटे हुए जेवर पैसे सब होंगे वो लेकर आँ ओके सब चलो स्कूल बैग में पैसे है क्या हुआ अलीला शौक लगा उस बैग में देखो अले बाद ने सर जैसा आपने कहा जेवर पैसे इसी में है तू हार गई चंद्रू एक कहावत है मारो या मर जाओ उसका दूसरा भाग मुझे बहुत पसंद है कुमार उली सपराधियों को जाल बिचा कर पकड़ती है न वो पकड़ती है या नहीं पता नहीं पर यहां पकड़ लिया जड़तााा लाद। पर यहां यहां वोब्ड़ता है तुने मुझे तो ढून लिया और अपने बॉप का मेटल तो जिंदेगी भार भी ढूंडेगा तो नहीं ढून पाएगा लीला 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 तू हमेशा गेम रिवर्स में खेलती हैं यह मैं जानता हूँ 15 अगस्त के दिन सब लोग सुरक्षित हैं ऐसा सब सोचते हैं लेकिन तूने उसी दिन चोरी के चोरी करने वाले चोरी के बाद कहीं न कहीं भाग जाते हैं लेकिन तूने चोरों को जेल में ही सुरक्षित रखना चाहा मैं मेडल ढूने शहर भर घोमोंगा लेकिन तू उसे मेरे घर के गार्टन में तब आएगे जब तू जान गए कि मैंने तेरा पाटन पकड़ लिया है तुझे रूट बदलना चाहिए था ना पर दूसी रूट पे चलती गए जब मेरे घर का CCTV कேमरा क्रेश हुआ तब ही मैं समझके तू मेरे घर मेंगुसी है तू नहीं जानती तू कैसे फसी है ना पिताजी को कबूतर बहुत पसंद थे जब भी वो मायूस हो जाते तो कबूतरों को देखने लगते पिंजरे में कबूतरों की निगरानी के लिए मैंने एक और छोटा कैमरा फिट किया था वहाँ देखे कबूतरों के गैमरे में एक लूमड़ी फास गई पहले जो पार्शल फिंगरप्रिंट्स मिले थे और मेडल पर मिले तुम्हारे फिंगरप्रिंट्स को माच करके तुम्ही गुनेगार हो यह 100% कनफर्म हो गया पता है आप तु क्या कहलाएगी चोर नी लीला नाउ यूर अब बिग जीरो अब तेरी जिन्दगी का हर एक पल तुझे कोसेगा गेम ओवर गणेश तुम्हारी मा को हाट आटेक ऐसे ही नहीं आया मेरी बचा से आया बचने का कोई रास्ता नहीं था I'm sorry तुम्हारी चुम्हारी है तूने जो कहा, वो करके दिखा दिया अब ड्यूटी पे जाना होगा, अपना खयाल रखना, सजा सकीरे, बिजली चली गई, ये तो अपशकुन का संकेत है, अब ऐसा कुछ नहीं होता दादी, ये अपशकुन वगे, एक मिनट, अब आपशकुन वगे, एक मिनट, अब एक मिनट, ये जापकुन का संकेत है, अब एक मिनट, लिए एक मिनट, प्रभाइब बादी अपशकुन रखना, अब एक मिनट, ये वगे, ये, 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 ये. झाल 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 झाल